नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, डेली के भांति आज एक और वीडियो लेकर मैं आप लोग के लिए हाजिर हो गया हूं और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर का डिज़ाइन दिखाना चाहता हूं, इस घर का walkthrough दिखाना चाहता हूं। मकसद ये है कि अगर आप भी अपने लिए घर बना रहे हो या फिर घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हो तो आप इस बनते हुए घर को देखिए और अपने बनने वाले घर के लिए कुछ आइडिया लीजिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बनते हुए घर का फ्रंट व्यू का। तो आपको 40 फीट का इस घर का फ्रंट व्यू मिलता है और बात किया जाए इस घर का साइड व्यू का तो आपको 35 फीट का साइड व्यू मिलता है। 40 फीट और 35 फीट को आप गुना करते हो तो आपको मिल जाता है 1400, मतलब 1400 स्क्वायर फीट में इस घर को बनाया जा रहा है। इस घर का साइड व्यू का बात कर लिया जाए तो कुछ भी एक्स्ट्रा काम करने को यहाँ पे आपको नहीं मिल रहा है। आप देख सकते हो कि जो भी इस घर का खिड़की भी है उससे भी बॉक्स नुमा डिज़ाइन का ही रखा गया है, जो कि ज़्यादातर घर में आजकल लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे डेढ़ फीट के आसपास का बाहर निकला हुआ आपको यहाँ पे छज्जा नज़र आता है, क्योंकि नीचे में आप देखोगे इस घर का कॉर्नर पे तो आपको यहाँ पे एक सुंदर सा Portico बना हुआ नज़र आएगा इस घर के अंदर ही। साइज़ का बात कर लिया जाए तो लगभग 17 से 18 फीट के आसपास में आपको मिल जाता है इस घर का जो Portico उसका फ्रंट व्यू। और साइड व्यू का बात कर लिया जाए Portico का तो लगभग 12 से 13 फीट के आसपास में आपको मिल जाता है इसका साइड व्यू। बरसात के मौसम में ये जो बरसात का पानी है वो इधर नीचे की तरफ ना आए, इससे बिना भीगो, साइड से झपास ना आए, इसके लिए यहाँ पे एक्स्ट्रा आप देख रहे हो कि छज्जा यहाँ पे निकाला गया है। इसके ऊपर कुछ डिज़ाइन लगाते हुए इस घर का जो लुक है उसे और भी ज़्यादा बढ़ाया जाने वाला है। फ्रंट व्यू की तरफ आते हैं तो देख सकते हो कि कुछ इस तरीक़ा से आपको इस घर का फ्रंट व्यू वो नज़र आता है। और सामने की तरफ ही आप देख रहे हो कि इस घर का जो फ्रंट व्यू है उसको चार चांद लगाने के लिए सामने की तरफ ही यहाँ पे इस घर का जो सीढ़ी रूम है उसे बनाया जा रहा है। बॉक्सनुमा डिज़ाइन का यहाँ पे भी काम किया जा रहा है सीढ़ी में। यहाँ पे आने वाला दिन में जो विंडो देख रहे हो यहाँ पे ग्लास का उपयोग किया जाएगा, जिसके बाद और ये तल्ला अगर बढ़ता है ऊपर में उसके बाद भी ये सीढ़ी रूम यहीं पर रहेगा। और ये जो आप देख रहे हैं ऊपर की तरफ ये डिज़ाइन है वो बढ़ता हुआ चला जाएगा। तो ऊपर से नीचे तक जब आप ग्लास लगाते हो तो आपका घर का जो लुक है वो बढ़ना है वो लाजमी हो जाता है। चलिए चलते हैं घर के अंदर और देखते हैं कि किस तरीक़ा से इस घर के अंदर में काम है वो किया जा रहा है। Portico तो आपको पता ही है कि यहाँ पे इस घर के लिए एक सुंदर सा Portico का निर्माण किया जा रहा है। इस घर का मेन जो दरवाज़ा होगा जो वहाँ पे होगा, आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको दिखाने वाला हूँ। चलिए चलते हैं और देखते हैं कि किस तरीक़ा से इस घर को बनाया जा रहा है अंदर से।
मेन डोर आपको यहाँ पे मिलने वाला है। साइज़ का बात कर लिया जाए तो लगभग छः फीट बाई सात फीट का आपको इस घर के लिए मेन डोर है वो मिलने वाला है। और जैसे ही आप मेन डोर से अंदर चलते हो तो आपको मिल जाता है इस घर के लिए हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया। और डाइनिंग एरिया और हॉल इस तरीक़ा से डिज़ाइन किया गया है कि जो डाइनिंग एरिया हो वो बिल्कुल किचन के बगल में हो। देखिए कैसे डिज़ाइन किया गया है। ये हमारा हॉल है, उसके साथ साथ ये डाइनिंग एरिया है। ये देख सकते हो कंबाइंड यहाँ पे हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया रखा गया है। आप देख सकते हो काफ़ी हवादार घर है। आप देख रहे हो पूरा घर को आप देख रहे हो कि कहीं से भी बल्ब का इस्तेमाल आपको किया हुआ नहीं नज़र आ रहा होगा। उसके बावजूद आपको कहीं भी ये नहीं फील होगा कि लाइट इस घर में नहीं है। पूरा लाइटिंग का व्यवस्था किस तरीक़ा से विंडो देना है, किस तरीक़ा से आपको मेन डोर देना है, कितना साइज़ रखना है, सारा चीज़ आप इससे सीख सकते हो। इस हॉल में आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक लगभग साढ़े चार फीट बाई चार फीट का विंडो देख रहे हो, बड़ा साइज़ का विंडो है। टेन एम एम के स्क्वायर रेट का सरिया के साथ इसका ग्रिल का इस्तेमाल है वो किया गया है। उसके साथ साथ ये जो डाइनिंग एरिया है यहाँ पे भी आप देख रहे हो कि दस इंची दस एम एम का ही स्क्वायर सरिया का इस्तेमाल करते हुए ग्रिल का इस्तेमाल किया गया। साइज़ का बात कर लिया जाए तो लगभग चार फीट बाई साढ़े चार फीट के आसपास का ये विंडो आपको नज़र आ रहा है। उसके साथ साथ इस कॉर्नर पे आप देखते हो तो आपको मिल जाता है इस घर के लिए किचन। ये किचन है। और उसके साथ साथ आप एक बात और भी गौर कर सकते हो कि इस घर का जो कॉलम लगाया गया है वो दो साइज़ का लगाया गया है। ये कॉलम जो देख रहे हो ये नौ इंची बाई बारह इंची वाला कॉलम है। ये भी नौ इंची बाई बारह इंची वाला कॉलम है जिसमें छः सरिया का इस्तेमाल करते हुए इसे कास्ट है वो किया गया है। उसके साथ साथ जो सामने की तरफ आपने जो देखा था कॉलम एक दो, उसके साथ साथ तीन, ये दस इंची बाई दस इंची का वाला कॉलम था जिसमें चार सरिया का इस्तेमाल ही किया गया था। उसके साथ साथ आप देख रहे हो कि जो बीम है उसे भी दस इंची बाई दस इंची का ही साइज़ में लगाया गया है। जहाँ पे भी ब्रिक वर्क किया गया है आप देख रहे हो, उसके नीचे में यहाँ पे दस इंची बाई दस इंची का ही बीम का इस्तेमाल किया गया है चार सरिया के साथ। अंदर वाला जो दीवार है उसे पाँच इंची के साथ रखा गया है, बाहर का दीवार है वो दस इंची के साथ रखा गया है। सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले walkthrough पर ध्यान देते हैं। देखिए ये है हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया, उसके साथ साथ ये है इस घर के लिए किचन इस कॉर्नर पे। और डाइनिंग एरिया और किचन देख सकते हो बिल्कुल अगल बगल है। और ये जो हॉल वाला एरिया है इसे भी इस्तेमाल किया जा सकता है डाइनिंग एरिया के रूप में आप देख सकते हो। उसके साथ साथ इधर आते हो तो आपको मिल जाता है इस घर के लिए कॉमन टॉयलेट बाथरूम, और उस कॉर्नर पे आपको मिल जाता है इस घर के लिए पहला बेडरूम, और ये इस घर के लिए मिल जाता है आपको दूसरा बेडरूम। तो चलिए नज़दीक चल के मैं आपको दिखाता हूँ। और ये देख सकते हो ये कॉमन टॉयलेट बाथरूम इस घर के लिए बनाया जा रहा है। लगभग ढाई फीट बाई सात फीट का इसका डोर होने वाला है। और एक छोटा सा विंडो भी आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, जिसे हम लोग वेंटिलेशन बोलते हैं, जो टॉयलेट बाथरूम में छोटा सा विंडो हम लोग लगाते हैं। उसके साथ साथ इस कॉर्नर पे आपको मिल जाता है इस घर के लिए पहला बेडरूम, कुछ इस तरीक़ा से बना हुआ।
चार फीट बाई चार फीट का विंडो, उसके साथ साथ ये छज्जा भी दिया गया है, लगभग डेढ़ फीट बाहर निकला हुआ, ताकि जो घर का सामान हो उसे आप आसानी के साथ रख सको। तो इस तरीक़ा से इस घर का पहला बेडरूम आपको मिलता है। और इसके जस्ट बगल में मैंने आपको बताया था ये दूसरा बेडरूम है, कुछ इस तरीक़ा से आप देख सकते हो। और इसमें भी छज्जा है वो लगाया जा रहा है। और यहाँ पे भी आप देखोगे तो विंडो चार फीट बाई चार फीट का यहाँ पे लगाया जा रहा है। उसके साथ साथ मैं आपको इस घर का सीढ़ी रूम के बारे में भी बताना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ। ये है इस घर का सीढ़ी रूम। साइज़ का बात कर लिया जाए तो सात फीट के आसपास में इसका चौड़ाई रखा गया है। ये चीज़ आप ज़रूर करें, जब भी आप सीढ़ी बनाते हो तो तीन फीट का आपका तो फ्लाइट पार्ट तो फ्लाइट पार्ट तो होगा, फिर लैंडिंग होगा तीन फीट का चौड़ा, फिर तीन फीट का आपका फ्लाइट पार्ट होगा कम से कम घर में। लेकिन ये दोनों के बीच में देख रहे हो कुछ जगह छोड़ा जाता है, ये देख सकते हो लगभग एक फीट के आसपास के यहाँ पे ये फ्लाइट पार्ट और लैंडिंग के बीच में जगह छोड़ा गया है। ये जगह है उसका इस्तेमाल आपको रेलिंग के रूप में किया जाना है। इस तरीके से आप इस पर रेलिंग लगाते हो ऐसे इस तरीके से, तो ये जगह है तो यहाँ पे रेलिंग लगाते हो, उसका ऊपर में जो पाइप लगाते हो तो उसको मोड़ने में काफ़ी वो सहूलियत होता है, काफ़ी अच्छा फील आपको आता है। और लाइट भी आपको है वो जो सीढ़ी रूम हमारा रहता है, अगर बिल्कुल सटा के लगा देते हो वहाँ से अगर लाइट भी आता है या फिर हवा भी आने वाला होगा तो वो दोनों यहाँ तक हमारा फ्लाइट पार्ट है, फिर दूसरा फ्लाइट पार्ट है, उसके बाद इस इधर आता है तो वो जो लाइट है और जो हवा है वो उतना अच्छा से नहीं आ पाता है, बीच में गैप मिलता है तो उधर से हवा या फिर आपका लाइट आने में काफ़ी सहूलियत होता है। उसके साथ साथ इस सीढ़ी रूम का जो रखा गया है आप देख सकते हो लैंडिंग छः फीट के आसपास में रखा गया है। इसके नीचे वाला हिस्सा को आप चाहो तो स्टोर रूम के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस तरीक़ा से इस घर का जो काम है उसे किया जा रहा है। छत का ढलाई तक का जो काम है वो आप देख रहे हो कि ऑलमोस्ट कंप्लीट कर लिया गया है। और फर्श भी आप देख रहे हो कि इसका फिलिंग का जो काम है वहाँ तक किया गया था। एक बार फिर से मैं जल्दी से बता देता हूँ किस तरीके से इस घर को बनाया जा रहा है। Portico है सामने की तरफ, इंटर करते हो आपको मिल जाता है हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया, उस जगह पे किचन, थोड़ा और इधर आते हो तो आपको मिल जाता है यहाँ पे सीढ़ी रूम, हॉल और डाइनिंग एरिया के बिल्कुल बगल में सीढ़ी रूम। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको मिल जाता है इस घर के लिए बेडरूम, वो बेडरूम यहाँ पे आपको मिल जाता है कॉमन टॉयलेट बाथरूम। तो इस तरीक़ा से इस घर को बनाया जा रहा है। सीढ़ी का भी काम है ऑलमोस्ट कंप्लीट, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो इस तरीक़ा से इस घर का जो काम है उसे किया जा रहा है। बहुत ही जल्द इस घर का कंस्ट्रक्शन कॉस्ट और naksha के वीडियो भी मैं आप लोग के लिए लाने वाला हूँ, तो देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। दोस्तों जैसे जैसे घर का काम कंप्लीट होता जाएगा वैसे वैसे मैं आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूँगा, ताकि आप लोग को और भी ज़्यादा हेल्प किया जा सके। इस घर से संबंधित सारा वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप और भी ज़्यादा आइडिया ले सकते हो। तो बहुत ही जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और पूरी Nirala Construction टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।